करिश्मा कपूर अभिषेक बच्चन, यह जोड़ी हमारी सूची में सबसे ऊपर है क्योंकि उनका ब्रेकअप 2003 में शहर में चर्चा में था। करिश्मा और अभिषेक ने अमिताभ के साठवें जन्मदिन पर पाँच साल तक डेटिंग करने के बाद 2002 में सगाई कर ली। उनके अलग होने का कारण माताओं, बबीता और जया द्वारा बनाई गई दुश्मनी पर टिकी थी। करिश्मा एक लोकप्रिय, अच्छी तरह से स्थापित अभिनेत्री थी, जबकि अभिषेक अभी भी एक मुकाम पाने के लिए संघर्ष कर रहे थे। अपनी बेटी के भविष्य को सुरक्षित करने के लिए, बबीता ने शादी के बाद शादी से पहले की शादी से पहले उसकी वित्तीय सुरक्षा की मांग की थी। जया को इसमें से कुछ भी नहीं था और उन्होंने कहा कि दोनों ने तुरंत अपनी सगाई तोड़ दी, जो उन्होंने किया। करिश्मा कपूर, अक्षय कुमार, रवीना टंडन, राजेश खन्ना और डिम्पल कपाड़िया की बेटी ट्विंकल खन्ना के साथ घर बसाने से पहले खिलाड़ी कुमार को बैक टू बैक बेवफाई के आरोपों के लिए जाना जाता है। जाहिर तौर पर उन्होंने अभिनेत्री रवीना टंडन से गुपचुप तरीके से सगाई कर ली थी और दोनों की शादी करने की योजना थी। जब तक रवीना ने किसी अन्य अभिनेत्री के साथ अपने लिंक अप की अफवाहें नहीं सुनी। बाद में एक साक्षात्कार में रवीना ने खुलासा किया कि उन दोनों ने एक मंदिर में गुपचुप तरीके से सगाई कर ली थी, लेकिन इस बारे में चुप रहे क्योंकि अक्षय को डर था कि इससे उनके करियर को नुकसान होगा। सलमान खान, संगीता बिजलानी। करीब एक दशक तक डेटिंग करने के बाद सलमान और संगीता ने अपने रिश्ते को अगले स्तर पर ले जाने का फैसला किया। दोनों ने उन्नीस सौ पचानवे में शादी करने का फैसला किया। सलमान की जीवनी बीइंग सलमान के अनुसार यहां तक शादी की तारीखों को भी अंतिम रूप दे दिया गया था और आने वाली शादी के लिए कार्ड भी छपवाए गए थे। हालांकि संगीता ने सलमान की धोखाधड़ी और अभिनेता सोमी अली के साथ उनकी नज़दीकियों की गर्मी पकड़ी और शादी को रद्द कर दिया। बाद में सलमान ने कॉफी विद करण के सेट पर कबूल किया कि संगीता ने वास्तव में उन्हें धोखा देते हुए पकड़ा था। दोनों अब सौहार्दपूर्ण। उपेन पटेल, करिश्मा तन्ना। बिग बॉस और नच बलिए सहित कई रियलिटी शो में एक साथ भाग लेने के बाद उपेन और करिश्मा काफी करीब आ गए। लोकप्रिय टीवी जोड़ी ने नच बलिए के फिल्मांकन के दौरान भी सगाई कर ली। हालांकि चीजें योजना के अनुसार नहीं हुई और उपेन के ट्वीट इसका एक प्रमुख उदाहरण थे। दोनों ने सगाई तोड़ दी। करिश्मा ने बाद में खुलासा किया कि भले ही दंपति अच्छी तरह से मिल गए, लेकिन वे चीजों को आगे नहीं बढ़ा सकते थे जिस तरह से वे दोनों सहमत थे, इसलिए चीजों को शून्य।